आप देख रहे हैं pal pal news और मैं हूं आपके साथ नदीम अकरम। संघी मानसिकता से जुड़े हुए लोगों को हर सेक्टर में ठूस दिया गया है, जिसके चलते मुसलमानों को प्रताड़ित किया जाता है और मुस्लिम होने की वजह से ऐसा रियलाइज किया जाता है कि जैसे आपने बहुत बड़ा गुनाह कर दिया हो। ऐसा अक्सर तस्वीरें आती रहती हैं और ऐसा इस बार हुआ है फरहान आजमी के साथ में, जो कि समाजवादी पार्टी के महाराष्ट्र के कद्दावर नेता अबू आसिम आजमी के बेटे हैं और अपनी पत्नी और बेटे के साथ वो घूमने गोवा गए हुए थे, जहां गोवा में पुलिस प्रशासन ने फरहान आजमी नाम देखने के बाद उनको उनके परिवार से अलग कर दिया। ये बड़ी घटना गोवा से सामने आई, क्योंकि कल जिस तरीके की दो तस्वीरें गोवा से सामने आई हैं उसने हर किसी पर सवाल खड़ा कर दिया है। जहां पहली तस्वीर में हमने देखा कि कैसे गोवा के अंदर भगवा ब्रिगेड द्वारा तरावी की नमाज में खलल डाला गया और रात भर हंगामा मचाने की कोशिश की जाती रही, वो भी रामनवमी के दौरान पर ये तस्वीरें सामने आती हैं और अब इस खबर ने हर जगह जो है हंगामा बरपा दिया है कि आखिरकार कैसे कोई ये डिसाइड कर सकता है कि अगर बीवी Ayesha Takia है और फरहान आजमी साथ में है तो परिवार को अलग थलग कर दो। ये बड़ा आरोप फरहान आजमी की तरफ से गोवा पुलिस प्रशासन के ऊपर लगाया जा रहा है। क्या कुछ पूरी घटना घटित हुई है, एक बार इस पूरी रिपोर्ट पर नजर डालते हैं। आपको बता दें कि एक्ट्रेस Ayesha Takia और उनके पति फरहान आजमी हाल ही में गोवा airport पर बदसलूकी का शिकार हुए हैं। इस बात की जानकारी फरहान ने खुद सोशल मीडिया पर पोस्ट शेयर कर दी है। पोस्ट में उन्होंने आरोप लगाए हैं कि airport पर मौजूद सिक्योरिटी ऑफिसर्स ने उनके साथ बदतमीजी की है। हालांकि इस मामले पर बाद में गोवा airport ने फरहान आजमी से माफी भी मांग ली है। दरअसल Ayesha Takia और उनके पति हाल ही में बेटे के साथ गोवा से वापस मुंबई लौट रहे थे। इसी दौरान उन्हें गोवा airport पर रोक लिया गया। फरहान का नाम पढ़ने के बाद कुछ ऑफिसर्स ने उन्हें परिवार से अलग कर दिया और उनके साथ बदसलूकी करने लगे। फरहान आजमी ने बदतमीजी करने वाले सिक्योरिटी ऑफिसर्स की कुछ फोटोज सोशल मीडिया पर शेयर कर इस पूरी घटना के बारे में बताया। फरहान आजमी ने फोटोज शेयर कर लिखा, डियर सीआईएस, यानी कि मैं मुंबई के लिए 6:40 की फ्लाइट में बैठ रहा था और तभी racist officers RP Singh, AK Yadav, commander Rawat और एसपी कैटेगरी के सीनियर ऑफिसर्स बहादुर ने मेरा नाम पढ़ते ही मुझे मेरे परिवार से अलग कर दिया गया। फरहान के मुताबिक airport ऑफिसर्स ने उन पर सेक्सुअल और रेसिस्टेंट कमेंट भी किए और इसके साथ फरहान आजमी ने एक दूसरे पोस्ट में बताया कि मामला तब और बढ़ गया जब एक अफसर ने सिर्फ उन्हें टच करने की कोशिश ही नहीं की, बल्कि उनकी वाइफ और बेटे को एक अलग लाइन में खड़े रहने के लिए कहा। अन्य फैमिली सिक्योरिटी चेक के दौरान एक साथ खड़े थे, उन्हें अलग खड़ा नहीं किया गया था और ना ही पूछा गया था। फरहान ने कहा कि उन्होंने उस ऑफिसर से कहा कि चेकिंग के दौरान वो किसी महिला को टच ना करें और दूरी बनाए रखें। फरहान ने तीसरा पोस्ट शेयर करते हुए आगे कहा कि बात यही नहीं रुकी, सीनियर ऑफिसर्स बहादुर ने फिर एक गार्ड को इशारे से बुलाया जो मुझे डराने को एकदम तैयार था। इस रेसिस्ट ऑफिसर्स ने मेरी जेब चेक करते हुए मुझ पर बेहद घटिया सेक्सुअल कमेंट भी किया। मेरी जेब से सिर्फ 500 रुपए थे। इस मामले को बढ़ता देख गोवा airport ने फरहान आजमी के पोस्ट पर कमेंट कर माफी मांगी। Airport ने लिखा, सफर के दौरान आपको और आपकी फैमिली को जो भी तकलीफ उठानी पड़ी उसके लिए हम माफी मांगते हैं। इस मामले की जांच की जाएगी। बता दें कि फरहान आजमी सपा नेता अबू आजमी के बेटे हैं। फरहान और Ayesha Takia ने 1 मार्च 2009 को शादी की थी। इसके दो साल बाद यानी 2011 में एक्ट्रेस ने एक्टिंग से दूरी बना ली थी। 2013 में आयशा ने बेटे मिकेल आजमी को जन्म दिया था, जिसके चलते वो परिवार के साथ टाइम स्पेंड करने के लिए गोवा गए हुए थे। और फरहान आजमी को यानी कि सेक्सुअल शब्द, कटुए जैसे शब्द कह करके पुलिस प्रशासन द्वारा नवाजा गया, जहां धर्म के आधार पर फरहान आजमी को गालियां दी गईं और फरहान नाम देखने की वजह से उन्हें उनके परिवार से अलग खड़े कर दिया गया। ये तस्वीर कहने को बहुत कुछ बयां करती है, चाहे आम हो चाहे खास हो, हर कोई जो है अब नफरत की गिरफ्त में आ चुका है, जहां एक से बढ़कर के एक संघी मानसिकता से जुड़े हुए लोगों को ऐसे ऐसे पदों पर बैठा दिया है जो लगातार ऐसी घटनाओं को अंजाम देते हुए अक्सर दिखाई देते हैं। और इस नफरत के इंतहा तो यहां तक पहुंच चुकी है कि हर जगह से सिर्फ नफरत की तस्वीरें ही सामने आ रही हैं। हिंदू मुस्लिम के नाम पर देश भर में दंगे भड़काए जा रहे हैं और मुस्लिमों को ऐसे दिखाया जा रहा है कि सारी फसाद की जड़ सिर्फ और सिर्फ मुसलमान ही बन करके रह गए हैं, जिसका खामियाजा खुद फरहान आजमी को भुगतना पड़ा है। मैं तमाम रिपोर्टों से आपको रूबरू कराता रहूंगा। दीजिए इजाजत, शुक्रिया।